बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स ये देखिए मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट Excel में यहाँ पे एक शीट है। जैसे यहाँ पर मैं प्रोडक्ट का नेम लिखता हूँ, लिखने के बाद एंटर करता हूँ, उसकी क्वांटिटी एंटर करता हूँ, तो देखिए अब यहाँ पर जो मैंने एंट्री की है, एंट्री करने के बाद ना तो मैं अब इस एंट्री को चेंज कर सकता हूँ, ना ही इस एंट्री को डिलीट कर सकता हूँ। तो किस तरह हम डाटा एंटर करने के बाद सेल को लॉग कर सकते हैं ऑटोमेटिकली, कोई भी पर्सन उसमें कोई चेंजिंग ना कर सके, कोई डाटा एंटर ना कर सके। आज की इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। अभी मैं इस फाइल को कर लेता हूं क्लोज, यहाँ से मैं इसको don't save करता हूं। तो मेरे पास न्यू फोल्डर में बुक वन के नेम से ये फाइल पड़ी हुई है। यहाँ पर एक कोड वाली टेक्स्ट फाइल है। मैं यहाँ पर एक एम्प्टी वर्कबुक ले लूंगा। अभी मैंने एक एम्प्टी वर्कबुक ओपन की है Excel की। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जी सीरियल नंबर के लिए एस आर, और यहाँ पर हम प्रोडक्ट के लिए नेम, प्रोडक्ट का नेम देना चाह रहे हैं इस कॉलम में। यहाँ पर हमने क्वांटिटी देनी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ मैं वन लिखता हूँ, टेन तक हम इसको ले लेते हैं जी। ये देखिए मैं यहाँ तक इसको टेन रोज इसकी ले लेता हूँ। यहाँ से इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, इसको हम यहाँ पर बॉर्डर लगा देते हैं, प्रोडक्ट का साइज बढ़ा देते हैं, शीट को थोड़ा जूम इन कर लेते हैं। अब नेक्स्ट आपने काम क्या करना है, ये रेंज सेलेक्ट करनी है जहां पर हम डाटा एंटर करना चाह रहे हैं। राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट डाटा सेल पे जाना है। लेकिन जैसे मैंने फॉर्मेट सेल पे क्लिक किया, मेरे पास ये व्यू ओपन होगा। यहाँ पर हमने प्रोटेक्शन पे क्लिक करना है और लॉक पर चेक लगा हुआ है, इसको अनचेक करके हमने कर देना है ओके। नेक्स्ट हमने रिव्यू में जाना है, यहाँ पर प्रोटेक्ट शीट पे जाना है। यहाँ पर हम टू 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 प्रेस करेंगे, ट्रिपल टू मैंने किया, उसके बाद दोबारा ट्रिपल टू करेंगे, ओके। तो अब हमारी शीट लॉक्ड हो गई है। यहाँ पर कहीं भी हम एंट्री नहीं कर सकते, सिर्फ इन सेल्स में हम एंट्री कर सकते हैं जिनको हमने सिलेक्ट किया हुआ था। नेक्स्ट हमने क्या करना है, हमने जाना है जी इस कोड पर। इस कोड को मैं कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेता हूँ। तो इस कोड को मैं इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से आप इस कोड को कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पर हम शीट पर क्लिक करेंगे, शीट पर क्लिक करने के बाद हम व्यू कोड में जाएंगे। यहाँ पर हम कंट्रोल we करके ये कोड पेस्ट कर देंगे। अब मैं कंट्रोल एस करता हूँ तो ये हमसे लोकेशन डिमांड कर रहा है कहाँ अपने फाइल को सेव करना है। मैं न्यू फोल्डर जो हमने अभी सिस्टम के डेस्कटॉप पे रखा हुआ है वहां पे जाते हैं हम, और इस फाइल का नाम है बुक टू रख देता हूँ। मैंने इसका नाम बुक टू रखा। इसकी जो टाइप है फाइल की वो हम Excel मैक्रो एनेबल सिलेक्ट करेंगे। अब इसको हम सेव कर देंगे। देखिए फाइल सेव हो गई है। ये विंडो जो है इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। अब जैसे ही कोई पर्सन यहाँ पे डाटा एंटर करेगा, देखिए यहाँ पे मैंने पेन एंटर किया। अब देखिए अब कोई पर्सन पेन को अब चेंज नहीं कर सकता जो हमारी यहाँ पे एंट्री है। यहाँ पर हमने क्वांटिटी एंटर की, अब क्वांटिटी को कोई पर्सन चेंज नहीं कर सकता है। तो इस मेथड को यूज करते हुए आप data entry के बाद ऑटोमेटिकली सेल्स को लॉक कर सकते हैं। तो एक चीज मैं आपके साथ शेयर कर दूं, देखें यहाँ पर हमारे पास ये जो टॉप वाला सेल है ये बी थ्री है, और यहाँ पर हमारा जो बॉटम वाला सेल है ये सी ट्वेल्व है। तो हम अगर व्यू कोड में जाएं, व्यू कोड में यहाँ पर बी थ्री और सी ट्वेल्व लिखा हुआ है। अगर आपकी रेंज इससे हट के कोई और रेंज है तो आपने यहाँ पर रेंज चेंज करनी है इस कोड में। दूसरा जो पासवर्ड आप वहां पर लगाएंगे, मैंने ट्रिपल टू लगाया तो यहाँ पर ट्रिपल टू लिखा है। अगर आप कुछ और पासवर्ड देते हैं तो आपने यहाँ पर वो भी चेंज करना है। ये कोड जो है जी इस वीडियो के लास्ट में मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप इस कोड को कॉपी कर सकते हैं या फिर आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट भी कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। ऐसी मजीद वीडियो से अपडेट रहने के लिए अभी हमारे YouTube चैनल को Subscribe कर लें। Thanks for watching this video.